वेलकेम बैक टू सुमन कोशी किचन दोस्तों आज हम बचे हुए चावल से बहुत ही टेस्टी नास्ता बनाने वाले हैं जो कि कुछ ही मिन्टों में बन करके तयार हो जाता और हैल्दी भी होता है तो आईए दोस्तों इसको बनाना शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले हम जार लेंगे और उसमें चावल को डाल करके उसको बारिक पीस लेंगे पीस टाइम हम इसमें थोड़ा सा पानी एड़ कर लेंगे दोस्तों चावल को हमने पीस लिया है अब हम इसको एक बरतन में निकाल लेंगे चावल को पीस लेने के बाद हमें चाहिए कुछ वेजटेबल्स जैसे कि प्याज और यह अद्रक्त मिक्स वेजटेबल्स और धनिया पत्ती यह दोस्तों हमने सबजियों को भी हलका दरदरा पीस लिया है क्योंकि हम इनको रोस्ट नहीं कर रहे हैं पहले अगर आप रोस्ट क क्योंकि ज्यादा हेल्दी रहेगा अगर आप इसको पीस के डालते हैं डारेक्ट तो अब हम इसमें डालेंगे नमक आपके टेस्ट के अनुसार कोरियंडर पाउडर रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा जीरा साथ में डाल देंगे बारी कटिवी दनिया पत्ती और इनको अच्छे से मिक्स करेंगे समग्रियों को अच्छे से मिक्स करने लेन के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा सूजी और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद इसको पांच मिनेट के लिए हम डाक करके रख देंगे और इस बना के थोड़ा सा इसको चप्टा करेंगे और बीच में हाल कर देंगे यह वेंदुवड़े की तरह का पंज जाएगा और दोस्तों इसके बाद तवे को गरम करके हमें केक को ऐसे तवे पर रखते जाएंगे और दोस्तों आब हम इसके बीच में एक एक ड्रॉप ओल का डाल देंगे ताकि नीचे से अच्छे से पक जाए ज्यादा तेल इसमें बिल्कुल भी नहीं लगता है और इसको स्लो फ्लेम पे दो से तीन मिनेट के लिए ढख करके राख देंगे दोस्तों दो तिन मिनेट के बाद आब हम इनको दूसरी साइड से पलट देंगे ताकि दूसरी साइड से भी अच्छे से सिख जाए इनका कलर आप देख रहे हैं कि चेंज हो गया है, यहनि कि एक साइड से अच्छे से पक चुके हैं, इसी तरह सब को पलट देंगे और दूसरी साइड से सीखने देंगे, देखे बगार किसी विशेस बरतन के हमारे कितने अच्छे चावल के वड़े बन करके रेडी हो रहे है देखने में बड़े अच्छे लग रहे हैं, आप फिर इनको ढख देते हैं, अब पक चुके हैं यह वड़े, आप हम इनको एक बरतन में निकाल लेते हैं और बाकी के बचे हुए बड़ों को भी बना लेंगे अब फिर से हमने लगा दिये हैं और इनको फिर से ढखके ऐसे ही सेम प्रोसेस से पका लेंगे दोस्तों हमारा लेप टावर राइस ब्रेक फास्ट बन करके रेडी है, प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें, सेर भी करें और कमेंट करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, थैंक्यू दोस्तों